हे हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले, अगर आप सीएमए इंटरमीडिएट का स्टूडेंट है तो CMA intermediate new course plus old course का अगर आप चाहते हैं रजिस्ट्रेशन करना तो इस वीडियो में सीएमए इंटरमीडिएट का न्यू प्लस ओल्ड कोर्स का किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है वो इस वीडियो में हम बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन है उस पर प्रेस कर देना, ताकि सीएमए एग्जाम रिगार्डिंग कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट या नोट्स आप मिस ना कर सके। एंड अगर आपने अभी तक grow knowledge Telegram channel नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लेना, because कोई भी इंपॉर्टेंट नोट्स जो होगा वहाँ पर डायरेक्टली मैं शेयर कर देता हूँ। आपको सीएमए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करने के लिए, चाहे आप ओल्ड कोर्स का हो चाहे न्यू कोर्स का हो, ओल्ड कोर्स का रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट जो था ट्वेल्थ अगस्त था, जो कि डेट चला गया है। अब आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, बट आप न्यू कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। बट इसलिए थंबनेल पे लिखा है new plus old, because ICMAI ने डेट इंक्रीज किया तो आपके लिए हेल्पफुल होगा। Now admission करने के लिए आपको मीन्स कि सीएमए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करने के लिए, चाहे आप न्यू कोर्स का हो चाहे ओल्ड कोर्स का, आईसीएमआई का ऑफिशियल वेबसाइट पर आना, ऑनलाइन एडमिशन का सेक्शन दिखता होगा आपके स्क्रीन पे। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करना है आपको ऑनलाइन एडमिशन पे। आप चाहे तो फ़ोन से भी अपना एग्जाम रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं, अगेन बता रहा हूँ। आप इस तरीके के पोर्टल पे आ जाएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे लिखा आएगा इंटरमीडिएट कोर्स, तो यहाँ पे अप्लाई इंटरमीडिएट कोर्स रिगार्डिंग दिखेगा। उसके पहले मैं आपको कहना चाहूँगा रेट कि कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो आपको, आप सभी को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। रजिस्ट्रेशन करने से पहले कौन-कौन एलिजिबल होगा सीएमए इंटरमीडिएट में रजिस्टर होने के लिए। तो अगर आप फोर्थ सेमेस्टर पास है, मीन्स कि एस वाई, चाहे आप एस वाई बी कॉम का है, एस वाई बी एफ का हो या फिर किसी भी बैकग्राउंड के हो, फोर्थ सेमेस्टर क्लियर है, आप एप्लीकेबल हो जाएंगे एट अ प्रोविजन। फिर अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो भी पास हो गए fourth semester engineering, CMA foundation, CAT level one, C I P C C means कि सी ए इंटरमीडिएट जिसे कहते हैं, सी एस फाउंडेशन। अब कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में डाउट आता है, सर मैं C S double E T clear किया हूँ, मैं एप्लीकेबल हूँ क्या? नो, सी एस फाउंडेशन की बात हो रही है यहाँ पे। अगर आप C S double E T किए हो तो सी एस एग्जीक्यूटिव करके आप आ सकते हो। Post graduation, doctoral, I C S I, C A, C I M A, C A and A C C A. अब एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे नोटिफिकेशन आपके लिए, नोट्स याद रखना। ओरल एंड पोस्टल पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट आता है, सर ओरल एंड पोस्टल पे क्लिक क्या करूँ मैं, किसको सेलेक्ट करूँ। देख सकते हैं अगर आप ओरल पे क्लिक करते हैं, मीन्स कि सेलेक्ट करते हैं, और पोस्टल पे फीस का कुछ इशू नहीं, फीस सेम रहेगा। यहाँ पे आपको हेल्पफुल होगा जो study material regarding and coaching classes. अगर आप ओरल पे क्लिक किए तो आईसीएमआई आपको जो स्टडी मटेरियल होगा, आपको अपना रिसिप्ट लेके नियर बाय चैप्टर में जाना होगा और अपना स्टडी मटेरियल ले लेना होगा। और आईसीएमआई आपको सेपरेट कोचिंग क्लासेस भी प्रोवाइड करेगी। बट अगर आपने पोस्टल पे क्लिक किया तो study material dispatch by postal after enrolment. क्या सर समझ नहीं आया? आपको आईसीएमआई आपके घर पे आपका स्टडी मटेरियल भेज देगी, सिंपल वे में ये मतलब है इसका। तो I hope आपको समझ गया ओरल एंड पोस्टल। ओरल पे अगर आप सेलेक्ट करेंगे आपको लेक्चर भी प्रोवाइड किया जाएगा फ्री कॉस्ट आईसीएमआई के थ्रू, एंड आपको स्टडी मटेरियल आपको नियर बाय काफ़ी जल्दी मिल जाएगा। पोस्टल पे क्लिक किए तो आपके स्टडी मटेरियल को आईसीएमआई आपके घर पे डिस्प्यूज करेगी, जिसे थोड़ा सा टाइम पीरियड लग सकता है एंड आपको कोई भी लेक्चर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। ये ओरल एंड पोस्टल का सेक्शन है, इस यही बस इतना ही है, बाकी कुछ नहीं। आप चाहे तो ओरल पे क्लिक करें, आप चाहे पोस्टल पे क्लिक करें। अब आपको यहाँ पे simply apply for intermediate course पे क्लिक कर देना है। सो, अब आपको क्या करना है, आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो अगर आप सीएमए फाउंडेशन पास हो या फिर ना हो तो यहाँ पे देख सकते हैं इंटरमीडिएट कोर्स रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा। You have change your name surname after passing tenth, क्या आपने ये सब में से कुछ किया था? अगर हाँ तो यस पे क्लिक करना, नो तो नो पे क्लिक करना। उसके बाद आपको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना होगा। आप डायरेक्ट रूट वाले हैं तो जो भी आपका बीकॉम किए हो, बैफ किए हो, फोर्थ सेमेस्टर क्लियर है वो सेलेक्ट करना। अगर आप सीएमए फाउंडेशन पास हो तो उस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सीएमए फाउंडेशन क्लियर तो उसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन तो आपको इस तरीके का सेक्शन मिलता मिल जाएगा। मीन्स कि इस तरीके का सेक्शन मतलब आपको बस अपना C M A inter C M A foundation का आइडेंटिफिकेशन नंबर डालना पड़ेगा। अब बात करता हूँ कि क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लगेगा रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगेगा जो कि 200 के बी का होगा, आपका एक सिग्नेचर लगेगा, एज प्रूफ लगेगा, टेंथ पास मार्कशीट लगेगा, ट्वेल्थ पास मार्कशीट लगेगा, सीएमए फाउंडेशन मार्कशीट लगेगा। एज प्रूफ में आप आइडेंटिटी कार्ड डाल सकते हैं अपना, मीन्स कि टेंथ का, सॉरी टेंथ का नहीं, आधार कार्ड आप अपलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन आएगा अपना कोचिंग टाइप, ओरल या फिर पोस्टल। अभी मैंने बताया था ओरल एंड पोस्टल में क्या अंतर है, किसे सेलेक्ट करना चाहिए किसे नहीं करना चाहिए। जो आपको बेटर लगे उसे सेलेक्ट कर देना। मैं काफ़ी लोगों को रिकमेंड करता हूँ ओरल, बट आप सभी के ऊपर डिपेंड करता है। स्टेट्स, आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा। रीजनल चैप्टर, आप जैसे स्टेट सेलेक्ट करेंगे रीजनल चैप्टर आपका ऑप्शन आ जाएगा नीचे, नहीं आया तो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद जैसे आप चैप्टर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको आपका एरियाज दिखेगा, कहाँ कहाँ से आपको, अगर ओरल पे क्लिक किया होंगे तो कहाँ कहाँ से आप जाकर अपना स्टडी मटेरियल कलेक्ट कर सकते हैं। ईमेल आईडी आपको लिखा लिखना पड़ेगा और सेंड ओटीपी, इसी मेल आईडी पे आपको ओटीपी आईसीएमआई भेज देगी। उस ओटीपी को डाल के वेरीफाई करेंगे, प्रोसीड करेंगे तो इस तरीके का सेक्शन दिखेगा आपको। यहाँ पे प्रोसीड वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना आपको। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक किए तो आपका आधा से ज़्यादा डिटेल ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगा। मतलब आपने सीएमए फाउंडेशन का एग्ज़ाम दिया है तो आपका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ फिलअप करने की ज़रूरत नहीं। कहाँ फिलअप करने की ज़रूरत है वो बताता हूँ। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स का आएगा। स्टार मार्क हो तो कंपलसरी, नहीं है तो कोई कंपलसरी नहीं। अगर आपने आईसीएसआई किया है, सीए करके डायरेक्ट रूट वाले हैं तो वो आपको लिखना पड़ेगा।
और उसके बाद स्टूडेंट्स आप कुछ मैंडेटरी फॉर्म है, मीन्स कि यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें से जो मैंडेटरी है, लाइक क्लास एसएससी का आपको लिखना पड़ेगा, जो स्ट्रीम है एसएससी का तो सेलेक्ट रहता है जनरल, बट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा किस बोर्ड से आपने एग्जाम दिया, आपका पासिंग पर ईयर क्या था, आपने कितना परसेंटेज स्कोर किया, ट्वेल्थ में आपका क्या, कौन से स्ट्रीम से थे आप, कॉमर्स आर्ट्स साइंस, कौन सा आपका बोर्ड था, यूनिवर्सिटी था, आपका पासिंग यूनिवर्सिटी इसलिए बोल रहा because अगर आपने twelfth clear B com B कुछ भी करके आए हो, हाई हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है तो आप वो डाल सकते हैं। ईयर डालना है, फिर उसके बाद आपका परसेंटेज, उसके बाद आप जैसे ही वो डाल देंगे नीचे आएंगे स्क्रॉल डाउन करके फाउंडेशन पास डिटेल आपको डालना कंपलसरी। फाउंडेशन पास डिटेल में टर्म ऑफ मंथ आपको मंथ डालना होगा, ईयर डालना होगा, आपका रोल नंबर डालना होगा, रोल नंबर आपके एडमिट कार्ड पे शो किया होगा, आपने कितना मार्क्स स्कोर किया वो लिखना होगा। आप जैसे ही वो सम भर देंगे और प्रोसीड कर देंगे, उसके बाद आपको आधा डिटेल्स लिखा हुआ ऑटोमेटिकली आ जाएगा। मीन्स कि अब आप चाहे तो इसको एडिटिंग कर सकते हैं स्टूडेंट्स, अगर आप चाहें कि कुछ हाँ सर चेंजेस करना है मुझे तो इसमें आप कर सकते हैं। एडिट का सेक्शन नीचे दिखता होगा, उसके बाद प्रोसीड कर देना। Most important point, point number two यहाँ पे जो है आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पे अपलोड आपका फोटोग्राफ 200 के बी का होगा और जो भी आपका डॉक्यूमेंट होगा सारा पीडीएफ होगा। देख सकते हैं like identity proof, Aadhaar card, age proof में भी आप आधार कार्ड डाल सकते हैं, टेंथ पास मार्कशीट डाल सकते डालना है, ट्वेल्थ का डालना है, CMA foundation marksheet, but condition है कि सब पीडीएफ में होना चाहिए, तो आप पीडीएफ में कन्वर्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। और जो थर्ड स्टेप है देख सकते हैं यहाँ पे तीन स्टेज में बटा है। First application details, second attachment, attachment का मतलब ये सारा जो डिटेल्स होगा आपका पीडीएफ अटैच करना होगा। एंड थर्ड जो है पेमेंट का, पेमेंट में आप जाएंगे आगे स्क्रॉल करके पेमेंट गेटवे दिखेगा, वहाँ पे आप चाहे तो यूपीआई के थ्रू पेमेंट करें, डेबिट कार्ड के थ्रू करें या फिर पेटीएम से स्कैन करके पेमेंट कर दे। सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। इनकेस आपके माइंड में कोई भी डाउट है रजिस्ट्रेशन रिगार्डिंग तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। Thank you students.